इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कि C लैंग्वेज में जो करेक्टर सेट हम इस्तेमाल करते हैं, वो करेक्टर सेट जो है वो कौन कौन से हैं। इसके अंदर जो है सबसे पहले आते हैं lower case letters. Lower case letter जो जिनको हम स्मॉल ए बी सी भी कहते हैं, इन्हें हम C लैंग्वेज में इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पे ए जो है स्मॉल ए, ये एक सिंगल करेक्टर है और ये जो करेक्टर सेट है इसको लोअर केस लेटर्स कहा जाता है। इसी तरह हम C लैंग्वेज के अंदर कैपिटल लेटर्स जो हैं A, capital A, capital B, capital C, जिनको अपर केस लेटर्स कहते हैं, इनका भी इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह डिजिट्स जो हैं ज़ीरो से लेकर नाइन तक, इनका, इनको भी एज ए कैरेक्टर इस्तेमाल किया जाता है। और जो स्पेशल कैरेक्टर्स हम इस्तेमाल करते हैं, प्लस, माइनस, मल्टीप्लाई, डिवाइड, इस तरह के जो सिंबल्स होते हैं इन्हें स्पेशल कैरेक्टर्स कहा जाता है। ये भी C लैंग्वेज के कैरेक्टर सेट का हिस्सा है। इसके अलावा जो हम वाइट स्पेस इस्तेमाल करते हैं, जब हम भी, जब भी हम अपना कोड लिखते हैं तो उसके अंदर हम अपनी स्पेस जो देते हैं दो अल्फ़ाबेट्स के बीच में, तो वो स्पेस भी जो है वो दरअसल एक सिंगल कैरेक्टर कहलाता है। मिसाल के तौर पे जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर मैं लिखता हूँ यहाँ पे इंट, इंट के बाद जब मैं स्पेस प्रेस करूँगा तो ये जो स्पेस हमने प्रेस की है इसके अंदर जो यहाँ से लेकर यहाँ तक डिस्टेंस आया है, ये स्पेस भी जो है ये भी दरअसल एक कैरेक्टर है। इसको हम देख विजुअली अपनी आंखों से देख नहीं सकते, लेकिन ये स्पेस जो है ये एक कैरेक्टर काउंट होता है और इसकी एक ख़ास आस्की वैल्यू होती है जिसको कंप्यूटर अंडरस्टैंड कर सकता है। इसके अलावा जो है वो न्यू लाइन ब्लैंक के बारे में हमने पढ़ लिया जो कि ब्लैंक वाइट स्पेस होती है। इसके अलावा जो न्यू लाइन करेक्टर हम इस्तेमाल करते हैं स्लैश एन, जिसको बैक स्लैश एन भी कहते हैं, जिसको स्केप सीक्वेंस भी कहा जाता है, ये भी हमारे पास C लैंग्वेज के करेक्टर सेट का बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्सा है। इसके अलावा हम टैब का इस्तेमाल करते हैं या स्पेस का इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि मिसाल के तौर पे यहाँ पे अगर मैं टैब प्रेस करता हूँ, टैब की कीबोर्ड की की है, इसको अगर हम प्रेस करते हैं तो आप देखें कि ख़ास डिस्टेंस यहाँ पे पैदा हो जाता है। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो डिस्टेंस पैदा हुआ है ये टैब की की वजह से हुआ है। तो टैब जो है वो भी एक इसका कैरेक्टर है। अब हम इसके कुछ स्पेशल कैरेक्टर्स ज़रा गौर से देख लेते हैं। जैसे कि ये कुछ स्पेशल कैरेक्टर्स हैं जो कि C लैंग्वेज में इस्तेमाल होते हैं। प्लस का जो साइन है, माइनस, मल्टीप्लाई, डिवाइड, ये चार अरिथमेटिक ऑपरेटर्स हैं जो कि अरिथमेटिक ऑपरेशंस के लिए इस्तेमाल होते हैं। इसके साथ आपको ये एक निशान नज़र आ रहा है, इसको परसेंट कहा जाता है, यानी ये ख़ास तौर पे इस्तेमाल होता है मॉडुलस के लिए या मॉड ऑपरेटर के लिए, जिसको हमने मॉडुलस ऑपरेटर जब हम पढ़ रहे थे वहाँ पे हमने इसको समझना है कि मॉडुलस ऑपरेटर जो है वो क्या होता है। ये इस्तेमाल होता है दो नंबर्स के बीच में जो रिमाइंडर वैल्यू है उसको फाइंड आउट करने के लिए।
इस तरह इक्वल टू इक्वल टू का निशान है और इसको हम हैश कहते हैं। ये जो निशान है इसको एम परसेंट कहा जाता है या एंड ऑपरेटर कहा जाता है। ये ख़ास तौर पे एड्रेस के लिए इस्तेमाल होता है। ये जो सिंबल है इसको टिल्ट कहा जाता है। इसी तरह यहाँ पे जो ये सिंबल आपको नज़र आ रहा है इसको not operator कहते हैं। ये जो सिंबल है इसको क्वेश्चन मार्क कहा जाता है। ये सिंगल कॉमा और ये डबल कॉमा कहलाता है। इस ऑपरेटर को कैरेट ऑपरेटर कहते हैं। ये जो ऑपरेटर है इसको स्लैश का इसको स्लैश कहा जाता है, बल्कि ये यहाँ पे जो ऑपरेटर है इसको स्लैश कहा जाता है। ये जो है ये बैक स्लैश कहलाता है। ये जो आपको बिल्कुल स्ट्रेट करेक्टर नजर आ रहा है इसको पाइपलाइन करेक्टर कहते हैं। बाकी जो सिंबल्स हैं वो लेस देन, ग्रेटर देन और बाकी तमाम ब्रैकेट्स और ये कॉलन, अंडरस्कोर और ये सेमी कॉलन, डॉट और कॉमा और ब्लैंक स्पेस, ये टोटल स्पेशल करेक्टर्स हैं जो कि हम C लैंग्वेज में इस्तेमाल करते हैं। तो इस वीडियो में आज हमने सीखा कि डिफरेंट स्पेशल करेक्टर्स जो हैं वो इस्तेमाल होते हैं C लैंग्वेज का कोड लिखते हुए। जब भी हम C लैंग्वेज का कोड लिखते हैं तो ये तमाम करेक्टर्स की मदद से ही हम पूरे C लैंग्वेज की जो सेंटेंसेस हैं या उसकी जो इंस्ट्रक्शंस हैं उनको हम टाइप करते हैं।